IIT Roorkee का एक नोटिफिकेशन पेश है आपके सामने। जी हाँ, ये नोटिफिकेशन रिलीज हुआ था 8 अप्रैल 2021 को और इस नोटिफिकेशन में साफ साफ लिखा हुआ है कि बी और सी ग्रुप के अंदर बहुत सारी पोस्ट हैं। उन पोस्टों के लिए कुछ वैकेंसीज इन्होंने निकाली हैं, जिनमें एक पोस्ट आती है आपकी Junior Superintendent RajBhasha की। बात की जाए इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में तो 12 अप्रैल 2021 से APPLY होने शुरू हो चुके थे, जो 11 मई 2021 के रात ग्यारह बजकर उनसठ मिनट उनसठ सेकंड तक APPLY होंगे। APPLY लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। साथ में वीडियो डिस्क्रिप्शन में ये भी लिखा हुआ है कि किस तरह आप इस पीडीएफ यानी इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, वह लिंक भी आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो एक बार चेक जरूर कर लें। जिस पोस्ट के बारे में हम बात कर रहे हैं वो सीरियल नंबर पाँच पर है, Junior Superintendent RajBhasha, जो ग्रुप बी के अंडर आता है। स्पेशलाइजेशन पोस्ट का होगा वो होगा हिंदी और इंग्लिश ट्रांसलेशन वर्क। और बात की जाए अगर वैकेंसी के बारे में तो केवल एक वैकेंसी है, वो है यूआर कैटेगरी के लिए। और पे लेवल होगा आपका सिक्स पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ तक। एज लिमिट देखी जाए तो अठारह साल से बत्तीस साल तक के लोग इसे APPLY कर सकते हैं। और जिन लोगों की उम्र बत्तीस साल से ज़्यादा है तो एज रिलैक्सेशन का भी यहाँ पे प्रावधान है कि उनको एज रिलैक्सेशन मिलेगी, वे उसके बारे में भी हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले जान लेते हैं कि इसकी फ़ीस होगी दो सौ पचास रुपये, जो नॉन रिफंडेबल होगी और रिफंड नहीं होगी। और अगर आप कई सारी पोस्ट APPLY करना चाहते हैं तो हर पोस्ट के लिए आपको दो सौ पचास रुपये देने होंगे। और अगर आप हैं S C S T candidate या फिर दिव्यांग है, पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ हैं, या फिर आप हैं कोई महिला, तो आपका ये फॉर्म फ्री में भरा जाएगा, आपसे कोई फीस नहीं ली जाएगी। जो लोग एज रिलैक्सेशन के बारे में जानना चाहते हैं तो S C S T candidate को पाँच साल की छूट मिलती है, वहीं पर ओ बी सी कैंडिडेट को तीन साल की छूट मिलती है और साथ में दिव्यांग यानी पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ है उसको दस साल एडिशनल मिलेंगे। ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए बहुत ज़रूरी बात और वो ये है कि उनका सर्टिफिकेट जो है वो लेटेस्ट होना चाहिए, यानी अभी अभी एक दो महीने में ही बना हुआ हो। बात की जाए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में तो पॉइंट नंबर पाँच पे Junior Superintendent RajBhasha लिखा हुआ है। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री अगर आपके पास एमए हिंदी है तो बैचलर डिग्री में आपके पास इंग्लिश सब्जेक्ट होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास है एमए इंग्लिश तो आपके पास बैचलर डिग्री में हिंदी सब्जेक्ट कंपलसरी होना बहुत ज़रूरी है, इलेक्टिव सब्जेक्ट वहाँ पे आपका नहीं चलेगा। इसके साथ साथ इन्होंने साफ लिखा हुआ है कि एक साल आपके पास ट्रांसलेशन का एक्सपीरियंस होना बहुत ज़रूरी है, expertise in computer applications in Hindi and English. और यदि आपके पास इनमें से कुछ भी नहीं है तो आगे इन्होंने लिखा है कि प्लस टू तक आपका जो एसेंशियल सब्जेक्ट है, कंपलसरी आपका जो सब्जेक्ट है वो इंग्लिश होना चाहिए। उसके बाद जब आपने बीए करी, बैचलर डिग्री करी, तो उसमें हिंदी आपका मेन सब्जेक्ट होना चाहिए और साथ में कम से कम तीन साल का ट्रांसलेशन एक्सपीरियंस होना बहुत ज़रूरी है, जो आपका सेंट्रल, स्टेट या फिर सेमी गवर्नमेंट से भी हो सकता है। पॉइंट नंबर ग्यारह पे साफ साफ लिखा हुआ है कि वैकेंसी जो आपकी हैं वो टेंटेटिव हैं, बाद में घट भी सकती हैं, बढ़ भी सकती हैं। और ये एग्ज़ाम आपका होगा दो टीयर्स में, tier one, tier two. Serial number अठारह और उन्नीस पे आप देख सकते हैं कि आपके टीयर वन में क्या आएगा और टीयर टू किस बेस पे होगा।